थोड़ा कीमती टाइम कड़ के जरूर पड़ो बदाम दे तेल नाल सिर्दी मालिश करन नाल दिमाग तेज हुंदा है अते वाल लंबे अते मजबूत हुंदे हन पलका ते बदाम दा तेल लगा के सोन नाल पलका लंबियां अते कनी हो जांदी हन रोजानना नरम अते फुली होई रोटी खान नाल कमर दी चर्बी नहीं वदेगी रोजानना योगा करन नाल शुगर अते पेट दियां कई बिमारियां दूर रहन दिया हन रोजानना रात नूँ पांज तो सात बदाम अठ तो दास किश्मिश दे दाने अते दो अंजीर दे दाने इक गिलास पाणी विच प्योगे स्वेरे होली होली चबाग गेखाओ अते थोड़ी देर बाद कोसा दुद पीन नाल दिमाग तेज होनदा है अते शरीर नूँ ताकत मिल दी है जेकर तो अडे शरीर च दरद हो रहा है ताँ दो तो तो तिन काली मिर्च दे दाने पाणी नाल निगलन ते शरीर न Tä दरद ज अराम मिल दा है जेकर तो अन्नू पिशाब जलन मैसूस होंदी है ता रोजानना खीरा खाओ तो अन्नू अराम मिलेगा रोजानना एक छोटी इलाइची चबाओ ये श्रीर लई बहुत फाइदेमंद होंदी है बिना शक्कर दे निम्बू पाणी बना के पीन नाल साधी बदबू दूर होंदी है दही अते शहद नू चेहरे ते लगाउन नाल चुर्यां काट होंदी हैं जेकर पिशाब रुक रुक के आउंदा है ता नारियल पाणी पीओ पिशाब खुल के आउना शुरू हो जावेगा नारियल पाणी बहुत ही फाइदेमंद होंदा है तूसी आप अते अपने बच्चेयां नू नारियल पाणी जरूर पिलाया करो रुजानना तरबूज खाऊ तरबूज खान नाल गुर्दे ठीक रहन दे हन पोजन दे इक हिस्से विच अनाज अते दुज्य हिस्से विच सबजियां होनियां चाहिदियां हन तेज मसालेदार अते चिकनाई वालियां चीज्यां व्यक्तिनू बिमार कर दियां हन इसलिए इनाची जादी कट तो कट वर्तो करनी चाहिदी है राद दे खाने अते नीद विचकार कट तो कट तिन कंटे दा अंतर होना चाहिदा है इस नाल से ठीक रहन दी है वीडियो देखनली बहुत बहुत तान्वाजी